घर में शादी के नाम पर जेल से पेरोल पर बाहर निकले पूर्व सांसद Prabhunath Singh और उनके भाई दीनानाथ सिंह नई मुसीबत में फंस गए हैं। पेरोल पर बाहर रहने के दौरान उनके खिलाफ एक नया मुकदमा दर्ज हो गया है। पुलिस ने Prabhunath Singh के भाई दीनानाथ सिंह के साथ साथ उनके समधी के खिलाफ भी प्राथमिकी दर्ज की है। Prabhunath Singh के भाई दीनानाथ सिंह के खिलाफ ये मुकदमा रांची के बरियातू थाने में दर्ज किया गया है। दीनानाथ सिंह के बेटे अभिषेक सिंह की बारात बिहार के छपरा जिले से रांची आई थी। इसी शादी के दौरान दीनानाथ सिंह पर लॉकडाउन के नियमों को तोड़ने का आरोप लगा है। रांची के बरियातू थाने में उनके खिलाफ रविवार को प्राथमिकी दर्ज की गई। स्थानीय अंचलाधिकारी ने यह केस दर्ज कराया है। अंचलाधिकारी वीरेंद्र कुमार साहू की ओर से दर्ज कराई गई प्राथमिकी में Prabhunath Singh के भाई दीनानाथ सिंह के साथ साथ उनके समधी प्रमोद कुमार सिंह को भी अभियुक्त बनाया गया है। प्रमोद कुमार सिंह की बेटी के साथ ही Prabhunath Singh के भतीजे अभिषेक की शादी हुई है। रांची के मोहराबादी के बेडया रोड में गीतांजलि मैरिज हॉल में यह शादी हुई थी। पुलिस ने इस मैरिज हॉल के मालिक विनोद गोप को भी मुकदमे में अभियुक्त बनाया है। दरअसल रांची जिला प्रशासन को यह खबर मिली थी कि 14 मई को गीतांजलि मैरिज हॉल में हुई दीनानाथ सिंह के बेटे की शादी में लॉकडाउन के नियमों की धज्जियां उड़ा दी गई थी। Prabhunath Singh और उनका कुनबा 300 गाड़ियों के साथ बारात लेकर रांची पहुंचा था। जिला प्रशासन ने इस मामले की जांच आगे बढ़ाई तो इस खबर की पुष्टि हुई और अंचलाधिकारी ने अपनी जांच रिपोर्ट में कहा कि इस शादी में लॉकडाउन के नियमों की धज्जियां उड़ा दी गईं। शादी में तय संख्या से काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग शामिल हुए। न सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा गया और न ही मास्क लगाने के नियमों का पालन किया गया। इसके बाद प्रशासन ने सीओ को निर्देश दिया कि वह इस मामले पर केस दर्ज करे। इसी आधार पर अब Prabhunath Singh के भाई और उनके समधी के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि झारखंड में 27 मई तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह चल रहा है और राज्य सरकार ने 15 मई तक किसी भी शादी विवाह के आयोजन में 50 लोगों के शामिल होने की इजाज़त दी थी। इस शादी समारोह के दौरान भी सोशल डिस्टेंसिंग का नियमों का पालन करना था, लेकिन अब यह नया केस दर्ज होने के बाद Prabhunath Singh की भाई की मुसीबतें बढ़ गई हैं।